हलो गईज स्वागत है आपका अपने योटूब चैनल यूनिक मैडिसिन पर दोस्तो जिस पर हम दवाईयों के बारे में नईनी जानकारी लेकर आते हैं तो गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लाटरी मजोल बेजाइनल टैबलेट के बारे में जो की 100 mg के टैबलेट हैं और ये कैनाजोल बीजी के नाम से मारकेट में आपको मिल जाते हैं दोस्तो सभी में जो कमपोजीशन रहता है वो सेम होता है यानि सभी के अंदर क्लाटरी मजोल पाया जाता है और आप एक की जगह दूसरे को ले सकते हैं तो गाईज बैजाइनल टैबलेट के अगर हम यूज़िज और बैनेफिट्स की बात करें तो दोस्तो ये एक एंटी फंगल मेडिसन होती है यानि फंगीज की बजह से जो भी इन्फेक्शन फैलता है उसको ठीक करती है दोस्तो ये बैजाइनल टैबलेट होते हैं इनको दिया जाता है यौनी मार्ग में इसको रखा जाता है और यौनी मार्ग में और यौनी के अंदर होने वाले जो भी संक्रमण होते हैं जो भी इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करती है जोस्तो जब किसी महिला के वजाइना यानि की यौनी में फंगल इन्फेक्शन होत वाइट डिस्चार्ज होगा और एक इसमेली डिस्चार्ज होगा तो गाईज उस समय महिलाएं काफी परिसान हो जाती है और उनकी इस समस्या की वजह से उनको काफी इरिटेशन रहता है काफी चिर्चरी रहती है तो इस समस्या को ठीक करने के लिए क्लॉटरी मजोल दॉक्टर के द्वारा दी जाती हैं दोस्तों ये 6 टैबलेट आती है यानि इसका एक पोर्स रहता है 6 टैबलेट का और इनको नाइट में यानि रात के समय इंसर्ट किया जाता है महिला की योनी के अंदर में तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि डॉक्टर किस तरह से इसको यूज करवाते हैं तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं 6 टैबलेट का एक श्ट्रिप होता है और रात को जब महिला सोने जाती है तो उस समय इस एपलिकेटर की मदश से उनकी योनी में टैबलेट को रखा जाता है दोस्तों इस टैबलेट को पैक से निकाल कर इसके अंदर लोड किया जाता है. पिश्टन को पीछे की तरफ खुचके यहाँ पर टैबलेट को लोड करते हैं और टैबलेट को लोड करने के बाद महिलाओं को घुटने खड़े कर के लिटा दिया जाता है और लिटाने के बाद gently इस applicator को महिला के वजाईना में insert किया जाता है मतलब ये धीरे धीरे वजाईना के अंदर इसको insert किया जाता है और जब ये एप्लिकेटर पूरी तरह से insert हो जाता है उस समय इस piston को पीछे से प्रेस करके tablet को insert कर दिया जाता है तो ये इसके लगाने का तरीका रहता है दोस्तो टैबलेट को insert करते समय आपको कुछ बातों का दिहान रखना है कुछ safety tips हैं जिनको follow करना है कि टैबलेट को use करने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह hand wash करें इसके बाद महिला को सही position में लिटाक कर उनके घुटनों को fold करवाए और fold करने के बाद में इस applicator को gently press करके vaginal cavity में अंदर insert करना है और इसके बाद piston को आगे की तरफ push करके टैबलेट को insert कर देना है दोस्तो इसके बाद में इस applicator को luke warm यानि हलके गुनगुने पानी से अच्छी तरह धोके रख लेना है तो इस तरीके से आपको लगतार 6 रात तक यही प्रकिरिया दोहरानी है मतलब आपको यह repeat करना है और 6 रात में जब आप ऐसा करते हैं तो जो महिलाओं की समस्या होती है वो ठीक हो जाती है guys कुछ महिलाओं के comments आते हैं कि अगर इस tablet को वो use करते हैं तो उनको सुभा में white white निकलता है तो दोस्तों इसमें कोई डरने की बात नहीं है यह tablet 14-15 गंटे में पूरी तरह से घुल जाती है और अपना असर कर देती है उस समय यह tablet urine के साथ में बहार आती है यानि कि जब भी महिलाओं पिसाब करने जाती है तो उस समय यह tablet गलने के बाद में white white liquid form में बहार आती है तो इससे आपको डरने और घवराने की जरुत नहीं है यह tablet जो है बहार में निकलती है जिससे कि आपकी basinal cavity जो है साफ हो जाती है तो यह आपको धियान रखना है दोस्तो जब भी इस तरह का treatment लेते हैं एक वार अपने डॉक्टर की सलहा जरूर करें बिना डॉक्टर की सलहा के इसका सेवन ना करें दोस्तो रैडिस्ट्रिप medicine है एक pack के अंदर 6 tablet आती है RS यानि prescription वाली medicine है और आप यहां देख सकते हैं broad spectrum, fungicides and trichomoniaside तो broad spectrum मतलब 2 या 2 से अधिक जो भी fungicides होते हैं उनको मारती है, trichomoniaside है तो जो भी trichomonias हो जाते हैं उनको खतम करती है तो इस तरह से इस tablet का काम रहता है दोस्तो यह tablet आपको 39 रुपीज में 6 tablet का pack मिल जाता है जो की काफी reasonable price पर है innova cap tab के दोरा manufacture की जाती है looping limited के दोरा इसकी marketing की गई है और guys अगर हम इसका composition देखें तो हर एक uncoded tablet का जो contain रहेगा उसके अंदर clotry mazol Indian pharmacopia के according 100 mg होगा साथ ही exipience रहते हैं जो की quantity sufficient होते हैं दोस्तो इसको store करने के लिए instruction है कि 30 degree Celsius से नीचे के temperature पर store करें इसको crush ना करें moisture से बचाएं अगर इसको crush कर लेते हैं या moisture में रख देते हैं तो ये tablet गल जाती है फिर आप इसको applicator की मदद से insert नहीं कर पाते हैं तो ये आपको धियान रखना है तो guys ये थी आज की इस वीडियो में clotry mazol basinal tablet के वारे में एक जानकारी उमीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो आपके लिए informative रहेगा और अगर आप इस तरह की tablet का use करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा तो इसी उमीद के साथ दोस्तों आपसे मिलेंगे आपके एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ दोस्तों वीडियो में अंतों तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद सेफ रहें अपना ख्याल रखें जैहिंद बंदेवात रहें